हेलो फ्रेंज कैसे हो आप सब आई होप आप सब बहुत ही अच्छे होंगे तो फ्रेंज इस वीडियो में मैं आज बात करूंगी जो एक्जाम पॉइंट ओफ व्यू से बहुत ही इंपोर्टेंट है कि इस टाइप का कोश्चिन पूछ लेते हैं जो एंशेंट कोई भी सिटी प्लेस का जो एंशेंट नेम है और उसका मॉडर्ण नेम क्या है इस तरह का कोश्चिन में अज दा फॉल्लॉइंग में बहुत आते रहते हैं इस तरह का कोश्चिन इस वीडियो में डिसकस करूंगी और इसके अलाबा त्य तीन चार कोश्चिन है तो चलो फ्रेंज देख नेम है अज इउख तो फ्रेंज देखों कि बूलंद सहर जिसका प्लाचिन नाम था बारना को तो कुल्लू कढाचिल और वस्चिन से यह बहुत हम आप चाहां इसको नोड डाउं या स्कीन शॉट भी ले सकते हो क्यूंकि यह म्याच्त फालूंग में आते रहते हैं तावर हिंद, अनहील वाड़ा पाटन, चरसद्दा जो टेश्वार में है पुस्कलवत्ती, कपीसा बेग्राम आफगानिस्थान में है जो, हेली बीट द्वार समुद्र, मैसूर गंगवारी, बदामी आई होल, अमरावत्ति जिसका प्राचीन नाम था धर्नी कोट या धर्न्यकटक है ettव ये दो नाम है मतलब धन्यकटक य्या धर्न्यकोट dawdesaur, पुड़ा ग्यारsters समों अची तरए हैँ ऑचे canal से देखलो और इसको नोट डाउन भी कर लेना सीन किवें स्मील का कोशिन में आज़े वेल म यह में क्हाना है जो ड्रामा है कुंतलेश्वर दाइत्य वह एट्रिब्यूट किया गया है काली दास को तो ये किसने किया था इसके दूआड़ा यह कुंतलेश्वर देटे हैं यह किसने कंपोस किया था तो चलो फ्रेंस ऑफ्षिन देख लेते हैं कुंते लेश्वर वावडी राजशेखर एंड खेमेंद्र तो फ्रेंस इसका जो और आंसर हो जाएगा वो है एंसर डी खेमेंद्र फ्रेंस यह खेमेंद्र जो की 11th century 11th century का है इसका time period आसपास है और यह किसमीर के रहने वाले हैं छलते हैं और फ्रेंस यहों से कौन सा इसका और पाता चलता ले lawyers का channel सिस्टेम था वो कैनल सिस्टेम के बारे में कौन सी सोर्स से हमें पता चलता है तो आप्शन देख लेते हैं फुतुहाति फिरोज शाही तारीखे मुबारक शाही तारीखे फिरोज शाही औनान अगदा अभो तो इसका करेक्ट आणसर हो जाएगा ऑप्शन बी तारीखी बी ऑप्शन फिरोज की फिरोज का उट बायोग्राफी है और जों से DJ सल्तनत में फिरोज शाह तुयञट्यी छी टीकार भाब्रु जहंगीर यह दोनों मोगल सम्रार्ट अक Schabernि ने लिखे ठीए ओी तार था और माुबाज शाह तुग्ल कर टीकना है फ्रेंस और तार exposure के तारिकी फिरोगत तारिकी फिरोगा आप सभी जानते हो जिया दिन पल्पनी का है ठीक है चलते हैं अगले कोश्टीन पर तो फ्रेंश देखो इस कोर्षिन में बताना है इनने से कौन है जो अलबर्संथ? अपर कूल से ख़ड़ा सम्मंदऱ या फेन कटिन आथो इसका पर कसी dirigion हो जाएगा से चायाँ क्रूल से वानल्बर्संत फ्रेंश यह कूल से खार ना को मूण एक चेरा कीन है और और फ्रेंज एक कुल सेखर नेना दो बुक लिखी थी ओ भी आप अच्छी तरह से देख लो एक है पेरुमल तिरुमुली पेरुमल इसको आप नोट डाउन भी कर लेना क्योंकि यह भी बहुत इंपॉर्टेन है तेरुमुली सोरी पेरुमुली तिरु पुड़ाम तिरु कुल सेखर का है मुकंध माला यह भी आप याद कर लेना ठीक है फ्रेंज और फ्रेंज यह आहम जान लेते हैं अलवर संथ कौन थे तो फ्रेंज साउथ इंडिया में 6-8 सेंचुरी में अलवर संथ और नैनार संथ यह दोनों का उद्वफ हुआ था अलवर जो थे वो बशन संथ संथ और उसका संथ था था थो था 63 कृ터리 समे संथ और इस में से डीकमंत हो संथ और संथ संथ कितना था और जो नैनार संथ uksंथ Doska संथ कितना था था लगा जो नार थे उसका संथ यह जो 2 और Dinge संथ फांप रेंफ है और यह ड़ आप अच्छी तरह से याद कर लेना यह बहुत सारा स्टेट लेवल एक्जाम यह फिर बहुत सारा कॉंपुरिटिटिव एक्जाम में भी आते हैं तो ठीक है फ्रेंश यह क्लियर हो गया चलते हैं अगले कोश्चिन पर तो फ्रेंश देखो यह स्कूर्श्चिन में बताना है जो 1904 में बेंगल इनाइट एस पावर बेंगल डिवाइडेट विल पूल इन सेवरल डिफरेंट वे जो यह किसमें कहा था जो बेंगल एक साथ है तो एक एक वहत भी पावर्फुल मतलब पावर्फुल सकती है और जो बेंगल बेंगल को डिवाइड कर दिया गया तो इसका पावर भी पर डिडुस हो जाएगा एंपूल इन सेवरल डिफरेंट वेज में तो फ्रेंश यह किस ने कहा था बेंगल डिवाइड के बारे में तो फ्रेंश तेलो ऑप्षन देख लेते हैं लॉट कारजन हारबर्थ लॉट मिंटो एंड लैंसलोट है इसका जो प्रेंसर हो जाएगा वह एंसर भी हरवर्ट रिसले तो 1904 में यह बेंगॉल लिवाइट के बारे में यह कथन बोला था हरवर्ट रिसले ने ठीक है फ्रेंस और यह भारत का भाइसरोई जो था वह था लॉट कार्जन आप यह भी आच का जो लास्ट कोस्टिन है उसमें तो फ्रेंस यह भी बुक्स और राइटर का नाम कुछ दिया है तो फ्रेंस यह भूक और राइटर के ऊपर मैंने फोर वीडियो बनाए है तो जिन्हों ने भी उन वीडियो को नहीं देखा है बहुत ही इंपोर्टेंट है एक्जाम आते हैं नीचे डिस्कृप्शन में लिंक है वो वीडियो जरूर देख लेए तो फ्रैंस यह कोस्टिन मैं जो नाम है और जो राइटर है उसका नाम एक सेम जगा में दे दिया है इसको मैच करने में था लेकिन मैंने इसको मिला के मिला मिला के है तो सिर्फ आप देख लो इस सोसाइटी आप जेसास लिखा था एगनाटियस ओफ लोयोला ने दा सिविलाइजेशन आप दा रेनेसा इन इताली जो जैकोफ बढखादर्थ का है ऑप्शन सी देखो इंसिट्यूट आप दा क्रिश्टन रिलिजियन जो जोन कैल्विन का है ऑप्शन डी क्रिटिक ओफ इमानुएल कंत का है तो फ्रेंट्स ये तना चारो बूकी बहुत इंपोर्टेंट है क्योंकि ये तो मैच दा फॉल्व में हर बारी रहते है बूक तो ठीक है तो तो फ्रेंट्स आज के लिए इतना ही था और फ्रेंट्स इस बीडियो से ये एंशेंट नेम और ओल्ड कर लेना थैंक यू सो मच फॉर वाचिं दिस वीडियो